दोस्तों आज की वीडियो में हम बादल सरकार जी के बायोग्राफी को देखेंगे। तो दोस्तों बादल सरकार जी के जो जन्म हुआ था वो उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था और उनकी डेथ दोस्तों 2011 में हो गई थी। एंड जो बादल सरकार जी हैं दोस्तों, इनका जो रियल नेम है वो सुधीन्द्र सरकार है एंड इनको बादल सरकार के नाम से भी जाना जाता है। एंड दोस्तों जो बादल सरकार जी हैं, he was an Indian dramatist and also he was a theatre director. वो एक इंडियन ड्रामेटिस्ट है थे दोस्तों, यानी कि एक नाटककार थे। And also he was a theatre director, वो एक निर्देशक भी थे थिएटर के। And he was born in the city of Calcutta in 1925। और दोस्तों इनका जो जन्म हुआ था वो कलकत्ता सिटी में हुआ था और इनका जन्म दोस्तों 15 जुलाई 1925 में हुआ था दोस्तों। आगे दोस्तों देखिए लिखा है कि he was a history professor, sorry his father was a history professor. और जो उनके फादर थे दोस्तों वो एक हिस्ट्री के प्रोफेसर थे दोस्तों। He got his early education at Scottish Church College. और दोस्तों उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा रही है वो स्कॉटिश चर्च कॉलेज में रही है। आगे देखिए दोस्तों लिखा है, after transferring from the Scottish Church where his father was a history professor, he studied studied civil engineering engineering at the Bengal Engineering College. यानी कि दोस्तों जब उनका ट्रांसफ़र हो गया था स्कॉटिश चर्च कॉलेज से, यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है, तो उनके जो जहाँ पर उनके फादर जो थे एक क्या थे, प्रोफेसर थे उस कॉलेज में, स्कॉटिश चर्च जो कॉलेज है उसमें एक उनके फादर जो थे वो हिस्ट्री के प्रोफेसर थे। और फिर उसके बाद जहाँ पर फिर उसके बाद उन्होंने अपने इंजीनियरिंग की पढ़ाई करी थी दोस्तों बंगाल इंजीनियरिंग कॉलेज में। आगे लिखा है कि इन्होंने ही finished his masters of art degree. और दोस्तों इन्होंने अपने मास्टर ऑफ आर्ट की जो डिग्री थी in comparative literature comparative literature में वो पास uh, प्राप्त करी थी इन्होंने इस, इस डिग्री को जादव यूनिवर्सिटी से इन कैलकाटा। आगे लिखा है कि ही is best known, एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे लिखा है कि he is best known for his anti established plays during the next nextly nextly next sorry एक मिनट रुकिएगा, Naxalite Naxalite movements in the in the ये दो बार द आ गया एक ही बार है यहाँ पर दोस्तों, इन द नाइनटीन सेवेंटीज़। यानी दोस्तों जो नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक मोमेंट था नक्सलाइट, इस मोमेंट के दौरान दोस्तों इन्होंने अपने बहुत सारे जो प्लेस थे इनके, एंटी स्टैब्लिश जो प्लेस थे इनके, उसके लिए ये बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं।
आगे लिखा है कि, एक मिनट दोस्तों, यहाँ पर लिखा है कि and taking theatre out of the proscenium and into public area when he founded his own theatre company Shatabdi in 1976। और दोस्तों इन्होंने क्या करा था, जो थिएटर था दोस्तों वो पहले क्या था दोस्तों, प्रोसीनियम में था। यानी प्रोसीनियम का मतलब होता है जो स्टेज है, जो रंगभूमि है, उसके आगे का जो भाग होता है, यानी पर्दे के सामने वाला जो भाग होता है उसको, यानी जहाँ पर परफॉर्म करते हैं लोग, उसको दोस्तों पब्लिक में लेकर आए, वो पब्लिक एरिया में लेकर आए। जो थिएटर में सारे लोग परफॉर्म करते थे सब लोग, उसको वो पब्लिक एरिया में लेकर आए। When he founded, जब उन्होंने अपनी एक कंपनी इस्टेब्लिश करी थी खुद की, उनकी खुद की कंपनी थी जिसका नाम था शताब्दी, एंड इन 1976 दोस्तों। आगे लिखा है <clears throat> आगे लिखा है दोस्तों, he did experiments with theatrical environments such as stage, costumes and presentation and established a new generation of theatre called third theatre. And दोस्तों फिर उसके बाद क्या हुआ, इन्होंने बहुत ही बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किया थिएटिकल जो इन्वायरमेंट था, मतलब जो माहौल था थिएटर का, उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। और इन्होंने एक्सपेरिमेंट किस किस चीज़ पे किया, स्टेज पे किया, जो कॉस्ट्यूम्स थे, स्टेज जो मंच था दोस्तों उसको लेकर, और कॉस्ट्यूम यानी किस तरह की वेशभूषा होगी वहाँ की और किस तरह से प्रेजेंटेशन होगा, इस सबको लेकर बहुत ही ज़्यादा इन्होंने इस चीज़ पे बहुत ही ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किया। फिर उसके बाद इन्होंने खुद एक न्यू जनरेशन थिएटर इन्होंने इसका मतलब इस्टेब्लिश किया, जिसका नाम इन्होंने रखा थर्ड थिएटर। तो ये थर्ड थिएटर के लिए बहुत ही ज़्यादा दोस्तों जाने जाते हैं हमारे बादल सरकार जी। आगे देखिए दोस्तों लिखा है कि in in third theatre approach he created a direct direct communication with audience and emphasized on expressionist acting along with realism. और दोस्तों in third theatre third theatre में दोस्तों क्या हुआ कि इन्होंने मतलब एक मतलब इन्होंने जो थिएटर में दोस्तों क्या होता था पहले कि जो थिएटर था दोस्तों उसमें लोग परफॉर्म करते थे और जो ऑडियंस थी वो देखती रहती थी। उन जो आर्टिस्ट थे और जो ऑडियंस थे उनके बीच में कोई भी कम्युनिकेशन नहीं होती थी। लेकिन इन्होंने जो थर्ड थिएटर का मतलब आविष्कार इस्टेब्लिश किया था उसमें क्या था कि ये जो जो भी आर्टिस्ट हैं और जो ऑडियंस है उनके बीच डायरेक्ट कम्युनिकेशन होती थी उसमें। और इन्होंने जो रियलिज़्म था दोस्तों, रियलिज़्म के साथ इन्होंने एक्सप्रेशनिस्ट एक्टिंग पर भी बहुत ही ज़्यादा जोर डाला था, मतलब जोर दिया था दोस्तों।
अब यहाँ पर बार बार एक वर्ड यूज़ हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं आप थर्ड थिएटर। यहाँ पर थर्ड थिएटर होता था क्या, इसके बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ दोस्तों। थर्ड थिएटर क्या था कि एक ऐसा प्ले था जो कि स्ट्रीट्स, जो कि गलियों और सड़कों पर मतलब परफॉर्म किए जाते थे। इसमें क्या होता था कि जो जैसे कि आ, आप लोगों ने दशहरे में देखा होगा कि रामलीला लगती है, तो उस रामलीला में उन, क्या होता था कि सारी चीज़ें परफॉर्म होती थी और वो भी कहाँ होती थी, पब्लिक के बीच में होती थी। तो इसी तरह के उन्होंने जो थर्ड थिएटर जो था वो थर्ड थिएटर एक ऐसा मतलब स्ट्रीट स्ट्रीट प्ले था, उसमें क्या होता था कि लोगों के बीच जाके ये परफॉर्म होता था, मतलब स्टे वो गलियों में जाकर और जगह जगह पे जाकर ये प्ले होता था। और इसमें क्या होता था कि जो कलाकार होते थे, जो आर्टिस्ट होते थे दोस्तों, वो परफॉर्म करने वाले वो ऑडियंस के ऑडियंस में से ही होते थे, मतलब ऑडियंस से ही ले लिया जाता था परफॉर्म करने वाले आर्टिस्ट को। तो इस तरह का कुछ प्ले था जिसे इन्होंने थर्ड थिएटर का नाम दिया था दोस्तों। तो this this is a third third theatre is a street plays. And आगे लिखा है कि he started he started his acting career in 1951, मतलब 1951 में इन्होंने अपना एक्टिंग करियर स्टार्ट किया था। When he acted in his own play, मतलब जब इन्होंने अपने uh, खुद की प्ले uh, में काम किया था, बर्रा तिसला तृष्णा परफॉर्म्ड बाय चक्रा थिएटर ग्रुप। ये जो ये जो प्ले है दोस्तों बर्रा तृष्णा, इसमें क्या हुआ था कि ये आ, इन्होंने परफॉर्म ये परफॉर्म किया था चक्रा के द्वारा। एंड ये क्या है, एक थिएटर, सॉरी ये थिएटर ग्रुप था दोस्तों। This is the name of a theatre group. And he died on thirteen May two thousand eleven at the age of eighteen five, यानी एटी फाइव की उम्र में इनका आ, मतलब डेथ हो गई थी दोस्तों। एंड आगे देखिए इनके जो कुछ अवार्ड्स हैं, इनके अवार्ड्स हैं कि ही आ, आ, उनको मिला था संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड इन 1968 में, पद्मश्री अवार्ड इनको मिला था 1972 में, एंड संगीत नाटक अकेडमी फेलोशिप मिली थी 1977 में दोस्तों। एंड इनके कुछ वर्क्स की अगर बात करें, if you talk about some some works, his works, so इनके कुछ वर्क्स हैं जो कि हैं थर्ड थिएटर 1977 में आ, मतलब ट्रांसलेट हुआ था ये, एंड uh, मतलब परफॉर्म 1977 में uh, इसको ट्रांसलेट किया गया था। And the changing language of the theatre, ये इनका एक वर्क है। एंड इवान इवान इंद्रजीत जो कि एक थर्ड एक्ट प्ले है, ये 1975 में ट्रांसलेट किया गया था इसको। एंड थ्री प्लेज हैं इनके कुछ, जिसका नाम है प्रोसे procession, Bhuma and stale news. So ये कुछ इनके वर्क्स हैं।
तो दोस्तों ये था हमारे बादल सरकार जी का कुछ उनके बायोग्राफी के बारे में हमने जाना। मैं मिलता हूँ दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।